Hello friends, welcome to Examdrive. So आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं centre for materials for electronics technology यानी कि सी मैट की तरफ से निकलने लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में। स्टार्टिंग में मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में बता देना चाहता हूँ। ये जॉब आपका जो ये आपका परमानेंट नहीं है, आपका प्रोजेक्ट बेसिस पर है। आप देख सकते हैं कब तक कब रहने वाला है। तो यहाँ पर आपको लिखा गया इनिशियली फॉर वन ईयर के लिए रहने वाला है, ये पॉइंट आप देख सकते हैं। बट ये एक्सटेंड हो सकता है बारह अगस्त 2024 तक, तो आपके पास काफ़ी टाइम रहेगा। 2024 तक अगस्त तक ये अपडेट हो सकता है। तो अगर ये प्रोजेक्ट इंक्रीज़ होगा तो आपको ज़्यादा एक्सपीरियंस मिलेगा। अब बात कर ले यहाँ पर आपको जो भी रिक्रूटमेंट निकाला गया आपका वॉक इन इंटरव्यू है, देख सकते हैं आपको यहाँ पे कोई भी फॉर्म फिलअप नहीं करना, सिंपल से आपको वॉक इन इंटरव्यू रखा गया। अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको चल जाना है एड्रेस पे। अब बात कर लें यहाँ पे किस एड्रेस पे जाना है, तो देख सकते हैं ये जो एड्रेस लिखा गया है यही एड्रेस पे जाना रहेगा। तो आपको अगर आप केरला में रहते हैं, थ्रिसूर डिस्ट्रिक्ट में, थ्रिसूर जगह पे, तो आप यहाँ पे जा सकते हैं, क्योंकि जो डेट रखा गया है वो आपको एक डेट तो पार हो चुका है और तीन डेट है जो अभी आने वाला है, एक डेट कल है। तो मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप एलिजिबल है, आपका डेट अभी तक पार नहीं हुआ है, तो आप जा सकते हैं वॉक इन इंटरव्यू में, कोई भी फ़ी नहीं लगने वाला है। सिंपल से आपको वहाँ पे इंटरव्यू देना है और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और एक इंपॉर्टेंट बात है, स्टार्टिंग में बता देना चाहता हूँ, अगर आप अभी तक एक वैक्सीनेशन लगा चुके हैं तो ही आप यहाँ पे इंटरव्यू अटेंड कर सकते हैं, नहीं तो आप नहीं कर सकते। ये चीज़ लिख दिया गया है यहाँ पे, मैं बता दे रहा हूँ। Only those who have taken at least one vaccination COVID nineteen shall be allowed for registration and hence all all required to bring vaccination certificate. तो आपको लेके जाना होगा वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट। एड्रेस आपको मैं बता देता हूँ, ये आप देख सकते हैं सेंटर फॉर मटेरियल्स, यहाँ से पूरा एड्रेस है। ये आपको थ्रिसूर केरला का एड्रेस है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सीमेट का है। तो इस एड्रेस पर आपको जाना है। अब डेट्स मैं बता देता हूँ और आपका क्वालिफिकेशन ही बता देता हूँ। तो एक डेट पार हो चुका है, देख सकते हैं प्रोजेक्ट एसोसिएट वन ए और वन बी। तो वन बी भी पार होने वाला है क्योंकि वन बी का आपका कल डेट रखा गया है। यहाँ देख सकते हैं प्रोजेक्ट एसोसिएट वन ए जो है इसका डेट आपका चौबीस तारीख रखा गया है और वन बी का तेईस तारीख, तो तेईस तारीख पार हो चुका है। और वन ए का आपका कल डेट है, तो कल जो लोग आसपास रहते हैं वो जा सकते हैं और जो लोग दूर होंगे वो कल जा नहीं पाएंगे। और जब तक आप वीडियो देखेंगे हो सकता है कि आपका चौबीस तारीख भी पार हो चुका रहेगा। तो नेक्स्ट अब जो दो आपके पास बच जाता है वहाँ आप जा सकते हैं। तीस दस को एक है और एक उनतीस दस को है। तो जिसका जिसका यहाँ पे आपका क्वालिफिकेशन मैच करेगा आप जा सकते हो। उनतीस दस वाला तो आपका रिसर्च एसोसिएट के लिए है और यहाँ पर तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा है, तो उनतीस दस वाला को भी आप हटा दीजिए। तीस दस वाला एक बच गया जो मैं आपको दिखा देता हूँ। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोजेक्ट असिस्टेंट ए और प्रोजेक्ट असिस्टेंट बी, इन दोनों का आपको तीस अगस्त को रखा गया है, जिसमें आपको डिप्लोमा बोला गया, first class diploma in mechanical engineering बोला गया आपका प्रोजेक्ट असिस्टेंट वन ए में। तो यहाँ पे देख सकते हैं। अब नेक्स्ट जो आपका बी में यहाँ पे देख सकते हैं प्रोजेक्ट असिस्टेंट वन बी में यहाँ पर आपको डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स, तो यहाँ पे दो डिप्लोमा का पोस्ट है, मैकेनिकल में है एक आपका इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स में है। तो अगर आपने डिप्लोमा कर रखा तो आप जा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई भी आपको एक्सपीरियंस मांगा नहीं गया एसेंशियल क्वालिफिकेशन में, तो आप इंटरव्यू दे सकते हैं। अब डिज़ायरेबल की बात करें तो डिज़ायरेबल में जो चीज़ रखा गया है उस चीज़ से आपका इंटरव्यू में क्वेश्चन आएगा, तो ये चीज़ आप ध्यान देंगे, इंटरव्यू का क्वेश्चन आपका डिज़ायरेबल चीज़ से आना ही आना है, तो ये चीज़ को आप प्रिपेयर करके जाइएगा। अगर आप इंटरव्यू अटेंड कर रहे हैं तो इंटरव्यू में अभी आपका टाइम है, चार पाँच दिन आपका टाइम है, तो आप जा सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो ट्वेंटी एट ईयर्स रखा गया है, तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस तक आपका ट्वेंटी एट ईयर्स होना चाहिए। मैक्सिमम एज लिमिट है आपका जो यू आर कैटेगरी के लिए, तो दोनों के लिए सेम रखा गया है। सैलरी की बात करें तो आपको ट्वेंटी थाउजेंड मिल जाएगा, प्लस आपको एच आर ए मिल जाएगा, तो आपको अलग से अलाउंसेज भी मिल जाएगा दोनों में ही। सो ये पोस्ट था, आप यहाँ से मैच भी कर सकते हैं। नीचे जाके आपको यहाँ पे मिल जाएगा प्रोजेक्ट असिस्टेंट, यहाँ पे आप देख सकते हैं ए एंड बी के लिए आपका जो है तीस दस दो हज़ार इक्कीस रखा गया, तो ये आप जा सकते हैं डिप्लोमा वालों के लिए। और जो प्रोजेक्ट एसोसिएट वन ए है चौबीस दस, तो ये आपका कल है, तो अगर जो लोग एकदम नज़दीक रहते होंगे वही सिर्फ जा सकते हैं। तो एड्रेस पे अगर आपका लोकेशन है तो आप यहाँ पे ज़रूर जा सकते हैं। प्रोजेक्ट एसोसिएट वन ए में आपको बीटेक बोला गया इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में होना चाहिए। एसेंशियल में डिज़ायरेबल में आपका एक्सपीरियंस बोला गया, बट आपका कोई भी एसेंशियल में नहीं बोला गया एक्सपीरियंस, तो अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो भी आप जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बस जब आपका इंटरव्यू होगा तो इन सबसे आपका क्वेश्चन ज़्यादातर रहेंगे, तो आपको इसका आंसर आना चाहिए। आपके पास एक्सपीरियंस नहीं भी होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं। एज लिमिट इसका भी ट्वेंटी एट ईयर्स रखा गया यू आर कैटेगरी के लिए। सैलरी की बात करें तो यहाँ पे thirty one thousand plus H R A मिल जाएगा जो लोग गेट क्वालिफाइड होंगे, और जो लोग गेट क्वालिफाइड नहीं होंगे नॉर्मल कैंडिडेट्स अगर आपके पास बीटेक है तो आपको twenty five thousand plus H R A मिलेगा, तो कोई ख़राब नहीं है, आप देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब बात कर लें यहाँ पे वैकेंसीज का, तो सब में सिंगल सिंगल वैकेंसी, एक ही वैकेंसी सब में है। अब एक लास्ट जो पोस्ट था तो यहाँ पे देख सकते हैं थ्री इयर्स का आपको एक्सपीरियंस मांग दिया गया है, तो जिनके पास होगा देख लीजिएगा, बहुत कम कैंडिडेट्स होंगे। अब बात कर ले अगर आप एलिजिबल है, आप जा सकते हैं, तो आपको यहाँ पे कौन कौन से डॉक्यूमेंट ले जाना है देख सकते हैं। Applicant shall bring original along with copies of documents in support of qualification, age, experience etcetera. तो जो भी आपका क्वालिफिकेशन से रिलेटेड है, आपके आइडेंटिफिकेशन से रिलेटेड जितने भी डॉक्यूमेंट्स है उसका ओरिजिनल और आपको जेरोक्स, ये दोनों चीज़ आपको लेके जाना है। ओरिजिनल भी लेके जाना है क्योंकि वहाँ पे तुरंत वेरीफाई होगा और वहीं से आपका सिलेक्शन या फिर रिजेक्शन होगा। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं the applicant shall also bring one recent passport size photograph at the time of registration. Only those candidates who are screened in by a committee will be considered for interview subject to verification of original documents. If more candidates are turned up, a written examination of multiple choice objective question. तो ये सेम चीज़ लिखा गया, आपको इंटरव्यू ही होगा, ज़्यादा चांसेस रहेगा। बहुत ज़्यादा ही कैंडिडेट आ जाएंगे तो आपका रिटर्न होगा, बट चांसेस बहुत कम है।
क्योंकि इस टाइप के वैकेंसी में बहुत कम लोग अप्लाई करते हैं और बहुत कम लोगों को ही पता चल पाता है। तो अगर आप एलिजिबल है, अप्लाई करना चाहते हैं, ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। वॉक इन इंटरव्यू में ज़रूर जाइएगा। आपके पास यहाँ पर अगर आप डिप्लोमा कैंडिडेट्स है तो तीस तारीख का डेट है और जो लोग एकदम नज़दीक रहते होंगे और बीटेक के है और इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल ब्रांचेस है तो आप यहाँ पे कल जा सकते हैं। सारी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।